US Congress ने एक नया बिल पास कर दिया है जिससे चीन के होश उड़े हुए हैं। बिल का नाम है Tibet policy and support act 2020। अब इस बिल की सबसे खास बात यह है कि ये बिल Tibet के लोगों के उस अधिकार को सपोर्ट करता है जिसके जरिए वे अपने spiritual leader Dalai Lama के उत्तराधिकारी को चुन सकते हैं। इस बिल के कानून बनने में सिर्फ एक छोटी सी प्रॉब्लम यानी कि Donald Trump का सिग्नेचर बचा हुआ है। अब आप देखिए कि ये बिल चीन के खिलाफ है तो Donald Trump इस बिल को पास करने में जरा सा भी टाइम नहीं लगाएंगे। इस बिल को ऐतिहासिक बताते हुए Central Tibetan Administration ने इसका जोरदार स्वागत किया है और ये भी कहा है कि US Congress के द्वारा पास किया गया ये बिल चीन को एक साफ और कड़ा संदेश है। अब इस बिल के इंपैक्ट के बारे में हम डिस्कस करेंगे, लेकिन सबसे पहले इस टॉपिक को थोड़ा डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। इस टॉपिक को अच्छे से समझने के लिए हमें मिनिमम पांच चीजों के बारे में पता होना चाहिए। सबसे पहला, Lama कहने का क्या मतलब है, Panchen Lama किसे कहते हैं और इनका इतिहास क्या है, Dalai Lama किन्हें कहते हैं, Central Tibetan Administration के बनने की कहानी क्या है, चीन का Tibet के बुद्धिस्ट लोगों के साथ क्या कॉन्फ्लिक्ट है। सबसे पहले बात करते हैं Lama की। Lama बौद्ध धर्म का एक टाइटल है जिसका मतलब होता है श्रेष्ठ, और ये title highest level of spirituality यानी आध्यात्मिकता के उच्चतम स्तर को प्राप्त करने वाले Tibetan Buddhist Monk को ही दिया जाता है। अब बात करते हैं Panchen Lama और Dalai Lama की। Tibet के बौद्ध धर्म में सबसे बड़े नेता होते हैं Dalai Lama, और उनके बाद जो second most important religious leader हैं वो है Panchen Lama. तो यहाँ पर पंचेन दो शब्दों को मिलाकर बना है। पहला शब्द है पन, जो कि पंडित के पन से लिया गया है, और दूसरा शब्द है चेन, जो कि Tibet के लोकल वर्ड चेन पो से लिया गया है, जिसका मतलब होता है महान। अब ट्रेडिशन ये है कि जो Panchen Lama होते हैं वो तासी लुनपो मठ के मठाधीश या महंत हुआ करते हैं, यानी कि Tashi Lhunpo monastery is the traditional seat of Panchen Lama. अब यहाँ पर मैं आपको एक हिस्टोरिकल फैक्ट बता देता हूं कि तासी लुनपो मठ को तिब्बती Buddhism के सबसे पहले Dalai Lama गेदून दोरपा के द्वारा एस्टेब्लिश किया गया था। तो इस तरह से Panchen Lama और तासी लुनपो मठ के बीच में एक ट्रेडिशन एस्टेब्लिश हो जाता है। फिर सेकेंड ट्रेडिशन सेट हुआ सेवनटीन्थ सेंचुरी में, जब पांचवें Dalai Lama ने अपने टीचर और तासी लुनपो मठ के तत्कालीन मठाधीश लोबसांग चोकई ग्यालसेन को पांचवें Lama के रूप में चुना और ये घोषणा की कि वो बार-बार बच्चे के रूप में पुनर्जन्म लेंगे। तभी से Panchen Lama के पुनर्जन्म के अवतार को खोजने की प्रथा शुरू हो गई।
बुद्ध धर्म में Dalai Lama और Panchen Lama को बुद्ध का ही अवतार माना जाता है। Dalai Lama Panchen Lama के एक आध्यात्मिक गुरु के रूप में काम करते हैं और नए Dalai Lama की खोज में Panchen Lama का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। अब चीन यहाँ पर चाहता है कि एक पपेट Dalai Lama को बैठा दिया जाए ताकि तिब्बत की आज़ादी की लड़ाई को हमेशा हमेशा के लिए खत्म किया जा सके। मौजूदा Dalai Lama ने जब उन्नीस सौ पंचानवे में ग्यारहवें Panchen Lama को सेलेक्ट किया तो उसके कुछ दिन बाद ही चुने गए Panchen Lama और उनके परिवार को चीन ने अगवा कर लिया और उसके बाद से Panchen Lama और उनके परिवार के बारे में कोई जानकारी नहीं है। इसलिए बहुत ज्यादा चांस है कि करंट Dalai Lama अपना उत्तराधिकारी अरुणाचल प्रदेश या भारत के किसी और हिस्से से चुनेंगे, क्योंकि अरुणाचल प्रदेश और भारत के दूसरे हिस्सों में तिब्बत के काफी लोग रहते हैं। तो तिब्बत के लोग भारत में कैसे बसे? 1950-1951 में जब China ने तिब्बत को एनेक्स किया, तब करंट Dalai Lama उन्नीस सौ उनसठ में अरुणाचल प्रदेश के रास्ते चीनियों से बचते हुए भारत आ गए। तब उनकी उम्र सिर्फ 23 साल की थी। अब Dalai Lama के साथ हजारों तिब्बत के लोग भी भारत आ गए और वो हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में बस गए। तो अभी भारत में लगभग अस्सी हजार तिब्बत के लोग और पूरी दुनिया में खास करके यूएस और यूरोप में डेढ़ लाख के आसपास तिब्बत के लोग रहते हैं। तो जैसा कि हमने देखा कि तिब्बत के लोग किस तरह से धर्मशाला में आके बस गए, तो धर्मशाला में ही Dalai Lama और तिब्बत के बाकी लोगों ने Central Tibetan Administration का निर्माण किया, जिसे तिब्बत की गवर्नमेंट इन एग्जाइल भी कहा जाता है। कहने का मतलब है कि तिब्बत के सारे इंपॉर्टेंट लोग धर्मशाला में आके बस गए। तो अब धर्मशाला से ही चीन के इलीगल ऑक्यूपेशन के खिलाफ एक पैरेलल गवर्नमेंट चलाई जाती है। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि करंट Dalai Lama की उम्र पचासी साल की हो चुकी है, तो नए Dalai Lama को खोजने की बात हो रही है। चीन तो यही चाहेगा कि वो अपना एक पपेट Dalai Lama के रूप में बैठा दे और तिब्बत का आंदोलन हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाए। लेकिन अभी यूएस के द्वारा जो नया बिल पास किया गया है उसके तहत ये कहा गया है कि तिब्बत यूएस में एक काउंसलेट सेट करे और इस बात को श्योर करे कि चीन अपनी मनमर्जी से किसी को भी Dalai Lama के रूप में घोषित ना करे। और चीन इसके बाद भी अगर जबरदस्ती किसी को Dalai Lama के रूप में अपॉइंट कर देता है तो यूएस चीन पर भारी सैंक्शन लगा देगा। अब चीन ने यूएस के इस बिल का विरोध करते हुए कहा है कि यूएस चीन के अंदरूनी मामलों में दखल दे रहा है और Donald Trump से कहा है कि वो इस बिल को साइन ना करें। पर आप खुद सोच करके देखिए कि क्या ऐसा हो सकता है कि Donald Trump चीन के खिलाफ किसी बिल को साइन ना करें। तो अब यहाँ पर बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि चीन अपना एक पपेट Dalai Lama सेट करेगा और एक Dalai Lama ट्रेडिशनल तरीके से चुने जाएंगे। तो आने वाले टाइम में हो सकता है कि हमें दो Dalai Lama देखने को मिले, जिस कारण तिब्बत का कॉन्फ्लिक्ट और बढ़ेगा। ये देखने वाली बात होगी कि US Congress के द्वारा पास किया गया ये बिल एक्चुअली तिब्बत के लोकल लोगों की कितनी मदद कर पाता है।
और साथ ही इस बात की उम्मीद बहुत कम है कि भारत भी चीन के खिलाफ तिब्बत के मुद्दे को लेकर कोई इसी तरह का एग्रेसिव स्टेप लेगा। हमने ऑलरेडी तिब्बत के लोगों और Dalai Lama को शरण दे रखी है। अब दुनिया में डेमोक्रेसी और ह्यूमन राइट्स का बीकन बनने वाले अमेरिकन और यूरोपियन देशों की बारी है कि वो तिब्बत के लोगों के लिए कुछ काम करें। तो गाइज आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के बीच शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।